Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने बहुत ही सुंदर design लेके आई हूँ। देखिए, ये मैंने जैकेट तैयार किया है। ये एक्सल और लार्ज वाले भी इसको पहन सकते हैं। देखिए कितना सुंदर design मैंने इसमें डाला है। ये जो मैंने बॉर्डर बनाया है, ये मेरे चैनल पे मैंने कल ही आपको सिखाया था। ये देखिए, और ये जो मेरा design है, मैं आज आपको ये वाला design सिखाने जा रही हूँ कैसे हमें इसको डालना है। तो फ्रेंड्स चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ये जो design है, ये देखिए यहाँ पे सात, देखिए यहाँ से तो ये तो बटन पट्टी है, आप यहाँ से design सेट करिए। चलिए मैं बैक साइड आपका दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ से design स्टार्ट करना है। ये देखिए यहाँ से मैंने सात लिया है और ये पाँच पाँच फंदों पे बना है हमारा ये वाला design. फिर यहाँ पे हमने इलेवन फंदे लिए हैं ये, फिर पाँच, फिर ग्यारह, फिर पाँच, फिर ग्यारह, फिर पाँच, फिर ग्यारह, पाँच, ग्यारह, पाँच, ग्यारह, पाँच और यहाँ पे लास्ट में सात फंदे बचेंगे। तो आपको इसी तरीके से इसको एडजस्ट करना है। अगर थोड़ा एक आधे फंदे ज़्यादा और कम हो जाते हैं तो इससे कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। तो आप आप अपने हेल्थ के अकॉर्डिंग ही सेट करना फंदों को। और देखिए फ्रेंड्स, ये ग्यारह और ये पाँच यानी कि सोलह फंदों पे ये design कंप्लीट होता है। जैसे कि एक्स्ट्रा फंदे हमें इसलिए लेने पड़ते हैं ताकि क्योंकि ये हाफ हमारा यहाँ पे design होता है, इसलिए हमें सात फंदे यहाँ पर लेने पड़ते हैं। और ये हाफ यहाँ पर design बनेगा। और फिर हमारा ये देखिए जो बीच में हमारे इलेवन फंदे हमने लिए थे, फिर इसके ऊपर भी ये वाला ऐसे design बनते जाएगा। तो इसलिए हमें साथ साथ फंदे इधर को रखने पड़ते हैं ताकि हमारा ये design भी ऐसे हाफ हाफ चलता रहे। तो फ्रेंड्स चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए ये मैंने फिफ्टी टू फंदे ले लिए हैं। मेरे सात फंदे इधर रहेंगे, सात फंदे इधर लास्ट में मेरे छूटेंगे। तो मैंने उसके अकॉर्डिंग ही फंदे लिए हैं। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ। देखिए सेवन फंदे हम बनाएंगे। देखिए सेवन फंदे बना के फिर पाँच पे ये फूल बनेगा हमारा, जो ये design बन रहा है। फिर उसके बाद ग्यारह फंदे छोड़ेंगे, फिर पांच फंदे पे फूल बनेगा, फिर ग्यारह फंदे छोड़ेंगे और लास्ट हमारा सात फंदे हमारे बचेंगे। तो आपको जैसे आपकी हेल्थ है उसके अकॉर्डिंग आपको फंदे डालने हैं। अगर एक दो फंदे एक्स्ट्रा होते हैं या कम होते हैं तो उससे कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। तो आप अपने अकॉर्डिंग फंदे डालिए। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं इसमें design. देखिए सात फंदे हमें पहले सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये सात। सात फंदे हम सीधे बनाने के बाद देखिए अब हमारा ये यहाँ से फूल स्टार्ट कर होगा जो हमने ये पत्तियों सा design बनाया हुआ है। तो देखिए दो फंदे हम यहाँ पे घटाएंगे, एक और दो फंदे लेकर देखिए घटा देंगे, ये देखिए। और अब फ्रेंड्स हमें इस फंदे पर जाली डालनी है, तो धागे को आगे करेंगे और ये इसको सीधा बना देंगे। और फिर हमें यहाँ पे जाली डालनी है, फिर आगे करेंगे और यहाँ पे देखिए ऐसे फंदे को ऐसे उतारना है, दो फंदे हमने ऐसे उतार लिए, फिर इसको इस सिलाई पे लेकर और यहाँ पर दो का एक कर देंगे। ये देखिए यहाँ दोनों तरफ हमारी जाली पड़ गई है, जैसे हमारी यहाँ दोनों तरफ जाली पड़ रही है, ऐसे हमें ये design बनाना है। उसके बाद देखिए आपको ग्यारह फंदे आपको बनाने हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, हमको सीधे ग्यारह फंदे बना लेने हैं। चार हो गए, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह। ग्यारह फंदे बनाने के बाद देखिए ये मैंने बनाया, फिर ग्यारह फंदे मैंने बनाए, फिर हमें ये design बनाना है। तो उसके लिए हमें दो फंदे, ये देखिए एक और दो का एक करेंगे हम। और अब हमें यहाँ जाली डालनी है। ये देखिए इसको सीधा बना लेंगे, यहाँ यहाँ जाली पड़ गई है। अब यहाँ पे दो का एक करेंगे, धागे को आगे करेंगे और इसको इस सिलाई में ऐसे उतार लेंगे हम, और फिर इसको ऐसे करके दो का एक कर देंगे। तो ये दो का एक करने का मतलब क्या होता है, जैसे ये हमारी पत्तियाँ ऐसे मुड़ रही हैं और ये वाली पत्तियाँ हमारी ऐसे मुड़ रही हैं, तो हमें इसलिए ये उतार के ऐसे बनाना होता है, जिससे हमारी पत्तियाँ ऐसे और ऐसे बनती जाती हैं। तो अब फिर से ग्यारह फंदे बुन लेने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह। ग्यारह फंदे बुनने के बाद फिर से हमें ये design बनाना है। दो का एक करेंगे, ये देखिए, और धागे को आगे करके यहाँ जाली डालेंगे, फिर धागे को आगे करके फिर से ये दो फंदे ऐसे इस फंद उतार कर फिर यहाँ दो का इस एक कर देंगे। ये देखिए अब ये लास्ट में हमारे जो फंदे बचे हैं सात फंदे हम बुन लेंगे। एक, दो, तीन, ये देखिए चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे देखिए हमने बुन लिए। देखिए यहाँ सात और यहाँ सात लास्ट में बचेगा, क्योंकि हमारा जो ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा तो हाफ हाफ डिज़ाइन जैसे हम ऊपर बनाएँगे तो उसके लिए ये सात फंदे हमें यहाँ छोड़ना बहुत ज़रूरी है। और उल्टी रो हमारी पूरी उल्टी बनेगी। चलिए मैं आपको थर्ड रो में दिखाती हूँ। जैसे उल्टी रो हमारी पूरा उल्टा उल्टा बनेगी, ऐसे ऐसे ही उल्टा पूरी रो हमें ये कंप्लीट करनी है ऐसे बना के। थर्ड रो में आपको दिखाती हूँ कैसे बनाएँगे। तो फ्रेंड्स देखिए थर्ड रो में आपको छः फंदे ये बनाने हैं सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब यहाँ पे हमें दो का एक करना है, ये और ये, तो ऐसे दो का एक कर दिया। अब ये जो हमारा जाली वाला फंदा था इसको हमें सीधा बनाना है। ये देखिए सीधा बना लिया। अब हमें यहाँ जाली डालनी है, जैसे हमारे ये जाली डल रही है इसलिए इसी मतलब जो फली बन रही है इसके साइड साइड में दोनों तरफ जाली डल रही है, तो हमके हमें इसी के साइड में ही जाली डालनी है। ये देखिए ये धागे को आगे करके इसको सीधा बना लिया, फिर धागे को आगे करेंगे और इसे सीधा बना लिया। ये देखिए दोनों तरफ हमारी जाली पड़ गई है। अब हमें यहाँ पे इसको उतारना है ऐसे और ऐसे दो का एक करना है। ये देखिए देखिए यहाँ पे हमारा अगर ज़्यादा बढ़ रहा है तो हमारा यहाँ पे कम भी हो रहा है, तो हमारे दोनों फंदे बराबर ही होंगे। अब ये हमारे नौ फंदे होंगे, दो, तीन, नौ फंदे हमें बनाने हैं सीधे, तीन हो गए, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। नौ फंदे बनाने के बाद अब फिर से हमें दो का एक करना है यहाँ पे। ये देखिए अब धागे को आगे करेंगे, इसको सीधा बना लेंगे, जाली वाला है। अब हमें यहाँ जाली डालनी है, धागे को आगे करेंगे और इसको सीधा बना लेंगे, फिर धागे को आगे करेंगे और इसको सीधा बना लेंगे। अब इसको हमें दो का एक करना है, इसको ऐसे स्लिप कर लेंगे दोनों इस सिलाई पे और यहाँ दो का एक कर देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए दो का एक कर दिया। अब यहाँ पे फिर से हमें नौ फंदे बुनने हैं सीधे।
ये देखिए, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। नौ फंदे बुनने के बाद फिर से दो का एक करेंगे और इसको सीधा बनाएँगे। धागे को आगे करके इसको सीधा बना लेंगे, फिर धागे को आगे करेंगे और इसको सीधा बना लेंगे। यहाँ जाली दोनों तरफ पड़ेगी और इसको इस पे स्लिप करके स्लिप करके इसको सीधा बना लेंगे। फिर ये लास्ट के छः फंदे बचेंगे। ये देखिए हमारी रो ये कंप्लीट हो गई है। इसको ऐसे ही बना लेंगे और उल्टी साइड हमारी पूरी उल्टी बनेगी। तो फिफ्थ रो में मैं आपको दिखाती हूँ, ये दस सिलाई का design है। तो मैं फिफ्थ रो में आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, ये मेरी फिफ्थ रो है। तो उसमें हमें ये देखिए, अब हमने यहाँ पे पांच बनाने हैं, तो पांच सीधी सिलाई बनानी है, चार और ये पाँच। पाँच बनाने के बाद यहाँ पे देखिए दो का एक करना है धागे और इसको सीधा बना लेना है। दो सीधे बनाने के बाद यहाँ पे जाली डालनी है, तो आगे करके इसको सीधा बना लेंगे। फिर यहाँ जाली डालेंगे और इसको सीधा बना लेंगे। और एक फंदा हमें सीधा बनाने के बाद अब या ये जो फली बन रही है इसको स्लिप करेंगे और यहाँ एक यहाँ से स्लिप करेंगे तो यहाँ दो का एक करेंगे। ये देखिए दो का एक कर दिया। अब ये बीच के हमारे सात फंदे होंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे हमने सीधे बनाने के बाद फिर से हमें वही प्रोसेस करना है, दो का एक करना है और इसको सीधा बनाना है। दो फंदे सीधे बनाने के बाद फिर धागे को आगे करेंगे और ये सीधा बनाएंगे। यहाँ जाली पड़ गई, फिर धागे को आगे करेंगे और यहाँ जाली पड़ जाएगी और इसको एक फंदा हमें और सीधा बनाना है। फिर यहाँ पे हमें स्लिप करना है इस पे ये दो फंदे और दो का एक करना है। ये देखिए, ये देखिए अब यहाँ पे हमें सात फंदे बनाने हैं, एक, दो, तीन और ये चार, पाँच, छः, सात। और यहाँ फिर से दो का एक करना है, वैसे ही बनाना है। और उल्टी वाली रो हमारी पूरी उल्टी बनेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको सातवीं सिलाई पे मिलती हूँ, कैसे हमें बनाना है। ये देखिए इस करके फिर दो का एक करेंगे, इसको ऐसे स्लिप कर लेंगे दो का एक करेंगे और लास्ट में पाँच फंदे सीधे। और उल्टी रो मेरी पूरी उल्टी बनेगी। चलिए मैं सेवन्थ रो में आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए ये सेवन्थ रो, इसमें मुझे चार फंदे सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन और ये चार। अब फिर से हमें दो का एक करना है। ये दो फंदे, दो का एक कर दिया, ये देखिए दो का एक कर दिया और ये तीन फंदे सीधे बनाने के बाद फिर धागे को आगे करेंगे, यहाँ जाली डालेंगे, ठीक है, यहाँ जाली डालेंगे। अब फिर धागे को आगे करेंगे और यहाँ पे जाली डालेंगे और दो फंदे हम सीधे बनाने के बाद यहाँ पे ये जो फली है इसको और ये वाला फंदा स्लिप करके इस सिलाई पे लेके सीधा बुन देंगे। और यहाँ बीच में हमें पांच फंदे अब बनाने हैं। देखिए लास्ट में हमारे पांच फंदे बच जाएंगे। ये देखिए चार और ये पांच। अब ये जो पांच फंदे हैं, जैसे हमने ये पांच फंदों पे ये design बनाया, सेम ऐसा ही बनेगा यहाँ पे भी। अब अब पहले इसको कंप्लीट करना है, हमें दो का एक करना है, फिर इसको तीन फंदे सीधे बनाने हैं। ये देखिए सीधे बनाने के बाद धागे को आगे करेंगे और इस यहाँ जाली डालेंगे, फिर धागे को आगे करेंगे और इसको सीधा बना लेंगे। दो फंदे हमें सीधे बना लेते हैं यहाँ पे। फिर अब इसको स्लिप करके दो का एक करना है और ये यहाँ पे पांच फंदे हमें सीधे बना लेने हैं। चलिए इसको कंप्लीट कर लेती हूँ और उल्टी रो मेरी पूरी उल्टी बनेगी। मैं आपको नाइन्थ रो में दिखाती हूँ कैसे हमें बनाना है। जैसे पांच फंदे हमारे यहाँ बचेंगे तो पांच फंदे हमारे यहाँ पे बचेंगे। ये देखिए दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच फंदे यहाँ पे ही बच गए। अब देखिए जैसे यहाँ पर design बन रहा था, अब इसके ऊपर हमारा design बनेगा। अभी जब ये कंप्लीट हो जाएगा फिर हम इसी के ऊपर design बनाएंगे। तो अब यहाँ दो का एक करेंगे, जैसे हमने यहाँ पर करा है सेम यहाँ पे करके लास्ट में चार फंदे बच जाएंगे। और उल्टी रो मेरी पूरी उल्टी है। चलिए मैं नाइन्थ रो में आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए अब नाइन्थ रो में हमें क्या करना है, ये सीधे फंदे बुनने हैं। दो, तीन, चार, पाँच। अब हमें यहाँ कोई जाली वगैरह नहीं डालनी, हमें इस फली पे ये जो हमारा बबल है बना हुआ ये बनाना है हमें। तो ये देखिए पाँच, छः, छः, सात, आठ, नौ और अब ये बबल बनेगा इस पर ये देखिए, एक, ये जो एक फंदा है, इस पर हमें पाँच फंदे बनाने हैं। देखिए, एक का पाँच गिरा, इसको गिराना नहीं है, इसमें ही पाँच फंदे बनाने हैं। अब देखिए, एक सीधा बना लिया, फिर धागे को आगे अपनी तरफ़ करके ये उल्टा बना लिया, फिर धागे को पीछे करेंगे, फिर सीधा बना लिया, फिर धागे को अपनी तरफ़ करके उल्टा, फिर धागे को पीछे करेंगे और ये सीधा बना लिया। अब इसको छोड़ देंगे। अब हम ऐसे सिलाई को टर्न करेंगे और इन पाँच फंदे हमने ये बुने थे तो इनको उल्टा उल्टा बुन लेंगे। दो, तीन, चार और ये पाँच। ये देखिए पाँच फंदे हमने बुन लिए, फिर टर्न कर लेंगे। फिर ये जो फंदा है हम पहला, इसको सीधा बना लेंगे। ये देखिए सीधा बनाने के बाद ये इस सिलाई पे फिर से ले लेंगे। फिर ये जो सेकंड फंदा है इस पे से इसको ऐसे गिरा देंगे, थर्ड भी गिरा देंगे, ये फोर्थ भी, और ये जो लास्ट का फिफ्थ है ये भी। तो ये देखिए, और ये जो ये जो फंदा है हम इस सिलाई पे ले लेंगे और ये हमारा यहाँ पे पॉपकॉर्न सा बन गया है। और ये जो सारे फंदे हैं अब हमें सीधे बुन लेने हैं, इसमें हमें कोई जाली नहीं डालनी। ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और ये पंद्रह। अब ये पॉपकॉर्न बनने के बाद हमें पंद्रह फंदे बुनने हैं। फिर ये वाला फिर पॉपकॉर्न बनाएँगे हम, एक के पांच फंदे बनाएँगे। देखिए एक बन गया, फिर उल्टा करके दो, फिर सीधा करेंगे, फिर ये सीधा बुन लेंगे तीन, धागे को अपनी तरफ करेंगे, फिर ये उल्टा बुन के चार, फिर धागे को पीछे करके ये सीधा बुन लिया और इसको छोड़ देंगे। पांच फंदे हमने बुन लिए। अब इसको हमें उल्टा उल्टा बुन लेना है। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये पांच फंदे हमने बुन लिए। फिर हम सिलाई को टर्न करेंगे, फिर ये इसको सीधा बुन लेंगे। देखिए इसे सीधा बुन लेते हैं। सीधा बुनने के बाद फिर ये इस सिलाई पे ले लेंगे और इसे थोड़ा टाइट करके हमें ये वाला धागा पकड़ के रखना है ऐसे, और इस पे से गिराते रहना है ये ऐसे। जितने हमने वो पांच फंदे लिए थे ये गिरा देने हैं ऐसे। ये देखिए बन गया और इसको इस सिलाई पे ले लेंगे और अब ये सीधा बुन लेंगे सारे फंदे जितने हैं हमारे। ये देखिए पंद्रह फंदे हमें ये बीच में सीधे आएंगे। इसको बनाने के बाद अब लास्ट में हमारा एक और बनेगा ऐसे ही, यानी बीच में हमारे पूरे टोटल पंद्रह फंदे यहाँ पे आ जाएंगे, यानी कि ये सोलह फंदों का design है।
और ये बीच में हम एक का पाँच फिर से करेंगे ऐसे ही। ये देखिए, ऐसे ही आपको बना लेना है। उल्ट उल्टा करके फिर से उल्टा और सीधा करेंगे, फिर ये सीधा बना लेंगे। अब ये पाँच हो गए, फिर टर्न करेंगे, फिर से पाँच हम बुन लेंगे। एक एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर से सिलाई को टर्न करेंगे और इसको सीधा बुन लेंगे एक फंदा। देखिए, सीधा बुनने के बाद ये फंदा इस सिलाई पे ही ले लेंगे और इस, इस फंदे के ऊपर से गिरा देंगे। ये देखिए ये देखिए, ये हमारा बबल्स बन गया। अब इसको जितने फंदे हैं हमें सीधा बुन लेना है और उल्टी रो हमारी पूरी उल्टी बनेगी। चलिए मैं नेक्स्ट इलेवेंथ रो में आपको दिखाती हूँ, क्योंकि हमारा टेंथ रो पे design कंप्लीट हो जाता है। ये नाइन्थ रो पे हमारा है, उल्टा बुनेंगे हमारा पूरा टेंथ रो कंप्लीट हो जाएगा ये design का। चलिए मैं इलेवेंथ रो में आपको एक बारी फिर से design डाल के दिखा दूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए, इलेवेंथ रो में हमें ये सीधा बना लेना है। ये देखिए, दो फंदे सीधे बनाने के बाद हमें यहाँ जाली डालनी है, क्योंकि हमें ये हाफ बनाना है। इस तरफ का हमें बनाना नहीं है, हमें सिर्फ हाफ बनाना है, क्योंकि हमारे पास फंदे कम है तो हमें हाफ बनाना है। ये देखिए, ये जो मैंने हाफ बनाया हुआ है इधर। तो अब धागे को आगे करेंगे और ये ऐसे दो फंदे ये स्लिप करके इस फंदे पर डाल के ये सीधा बना लेंगे, तो यहाँ पे design बन जाएगा। और अब ग्यारह फंदे बनाएंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। ग्यारह फंदे देखिए बन गए। और देखिए हमारे ये बीच में जो थे नौ फंदे थे, ये देखिए बीच में हमारे पांच फंदे जो लास्ट में बचे हुए थे। अब हमें यहाँ दो का एक करना है ग्यारह फंदे बनाने के बाद, क्योंकि हमारा अब हमारा ये फुल design बनेगा। हमारा यहाँ अभी हाफ बना था, अब ये फुल बनेगा, तो दो का एक कर दिया। फिर धागे को आगे करेंगे और यहाँ पे जाली डलेगी, सीधा बना लिए। फिर धागे को आगे करेंगे और ये दो स्लिप करके यहाँ पे दो का एक कर देंगे। ये देखिए अब ग्यारह फंदे बनेंगे। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। ग्यारह फंदे बनाने के बाद देखिए बीच में ये देखिए पांच फंदे हैं, तो दो का एक इस पे करेंगे पहले, फिर धागे को आगे करेंगे, जाली पड़ गई, इसको सीधा बुन लिए, फिर धागे को आगे करेंगे और ये दो स्लिप करके यहाँ दो का एक कर देंगे, तो हमारे यहाँ पे जाली पड़ जाएगी। ये देखिए यहाँ दो का एक कर दिया। अब यहाँ पे ग्यारह फंदे हमें बनाने हैं, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। देखिए ग्यारह फंदे बन गए। अब यहाँ पे हमें दो का एक करना है और यहाँ पे जाली डालनी है और ये सीधा बना लेने हैं दो फंदे लास्ट के। उल्टी रो हमारी पूरी उल्टी बनेगी। चलिए मैं सेकंड रो में आपको दिखाती हूँ, यानी कि ट्वेल्थ रो में। तो फ्रेंड्स देखिए ट्वेल्थ रो में ऐसे ही बनाना है आपको। देखिए दो सीधे, इसको हमें यहाँ जाली डालनी है और ये सीधा बना देना है और इसको स्लिप करके दो का एक करना है। ऐसे ही हमारा ये design बनता जाएगा। अब ये नौ फंदे बनाने हैं ऐसे, जैसे हम यहाँ बीच में यहाँ जब हमने स्टार्ट किया था यहाँ बना रहे थे, सेम वैसे ही अब यहाँ पे बनाना है। तो फ्रेंड्स ऐसे ही इसको कंप्लीट करना है। तो फ्रेंड्स आपको मेरा बताने का तरीका अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। ये design आप ladies cardigan, girls और फ्रॉक वगैरह में भी आप डालेंगे तो बहुत सुंदर लगेगा। और ये बच्चों की जैकेट्स में और बड़ों की जैकेट्स में बहुत ही सुंदर लगता है ये design. तो फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लगे ये design और मेरे बताने का तरीका अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नए design में नए वीडियो में। Thank you, bye bye.